सफलता कोई वस्तु नहीं जो आपको उपहार स्वरूप मिल जाएगी। सफलता वो पौधा है जिसको आपको मेहनत रूपी खाद और पानी डाल करके बड़ा करना है। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना भूपेंद्र और आप देख रहे हैं बिजनेस डील्स। यहां पर मैं आपको देता हूं नए Business Ideas, सेल्स टेक्निक और केस स्टडी, जिससे आप प्रोत्साहित हों और अपना खुद का व्यवसाय शुरू करें। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पेट बॉटल मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। दोस्तों, ये पेट बॉटल्स यूज होते हैं लगभग लिक्विड्स को स्टोर करने के लिए, जैसे कि आपका पानी, ऑयल, पेस्टिसाइड्स, कॉस्मेटिक्स, शैम्पू वगैरह। इन सबको स्टोर करने के लिए या इन सबको मार्केट में सेल करने के लिए इसमें पेट बॉटल्स का यूज करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हम जानेंगे कि पेट बॉटल्स कैसे बनाए जाते हैं, कितना एरिया लगता है, कौन सी मशीन लगती है, क्या लाइसेंस लेना होगा और कितना प्रॉफिट होगा, कितना इनिशियल इन्वेस्टमेंट होगा और कितना मैन पावर लगने वाला है। तो सारी जानकारी वन बाय वन हम यहाँ पर लेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटे का बटन दबा लीजिएगा, जिससे मुझे थोड़ा प्रोत्साहन मिले और मैं आपके लिए ही ऐसे ही कमाल के वीडियोस लाता रहूं हमेशा। तो आइए दोस्तों, देख लेते हैं प्रोसेस। दोस्तों, आपको प्री फॉर्म लेना है जो कि इंजेक्शन मोल्डिंग के थ्रू बनाए जाते हैं। प्रीफॉर्म आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। अलग अलग वैरायटीज में होंगे, यानी कि जो क्वालिटी होती है पेट बॉटल की उस पर निर्भर करेगा प्रीफॉर्म का साइज और वेट। ये आपको किलो के भाव आसानी से मिल जाएंगे। प्रीफॉर्म आपके बनाए जाते हैं इंजेक्शन मोल्डिंग के थ्रू, इसमें प्लास्टिक का दाना डालते हैं और एक्सट्रूजन प्रोसेस के थ्रू ये प्रीफॉर्म बनाए जाते हैं। प्रीफॉर्म बनने के बाद में आप चाहें तो प्रीफॉर्म बनाने की भी यूनिट साथ में डाल सकते हैं, लेकिन आपका इनिशियल इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगा। प्रीफॉर्म बनने के बाद में आपको चाहिए होगा एक प्रीफॉर्म प्रीहीटर, जिसमें कि आपका प्रीफॉर्म हीट किया जाएगा और हीट करने के बाद इसको स्ट्रेस ब्लो मोल्डिंग से पास करेंगे और आपका डिजायर्ड शेप में जैसा आप बॉटल चाह रहे हैं वो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, देख लेते हैं कि ये कैसे हीट किया जाता है। कुछ इस तरीके से आपका प्रीफॉर्म हीट किया जाता है। हीट करने के बाद में हमको इसको लगाना है ब्लो मोल्डिंग मशीन में। वहां पर आपका कंप्रेस्ड एयर होता है, जिससे कि आपका ये गर्म प्रीफॉर्म जो होता है इसमें हवा भर जाती है और ये डाई के हिसाब से शेप ले लेता है। जिस किस्म की आपको बॉटल चाहिए, यानी कि शेप एंड साइज के हिसाब से मैं बात कर रहा हूं, आपको यहाँ पर उसकी डाई लगानी है और उसके हिसाब का प्रीफॉर्म लगाना है। जिस भी कलर में चाहें आप, चाहें तो ट्रांसपेरेंट या कलरफुल, आपने देखा होगा मच्छर लोशन की बॉटल्स है या पेस्टिसाइड की बॉटल है, वो अलग अलग रंगों में उपलब्ध हैं। मार्केट में बहुत सारे रंग की बॉटल्स उपलब्ध हैं, वो सारी आपको बनाई जाती हैं इसी ब्लो मोल्डिंग मशीन से। अगर आपको मशीन से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि प्रोसेस कैसे होता है। मशीन्स आपकी जो लगने वाली हैं, इसमें आपकी एडिशनल जो लगेंगी, आपका कंप्रेसर लगेगा, जिसमें कि आपका एयर जो भी होगा, कंप्रेस्ड एयर ब्लो मोल्डिंग के लिए चाहिए वो आपको चाहिए होगा, और इलेक्ट्रिकल पैनल वगैरह का इंस्टॉलेशन आपको कराना होगा। उसके साथ साथ में आपने देखा कि प्री हीटर मशीन और ब्लो मोल्डिंग मशीन, आप चाहें तो डाई और भी रख सकते हैं अपने कस्टमर के अकॉर्डिंग, ये डाई लगा करके उस हिसाब से बॉटल बना सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एरिया की। एरिया आपको लगभग 500 स्क्वायर फीट लगने वाला है। आप इनिशियल लेवल पर इस इतने एरिया में आप काम करिए और फर्दर जैसे ही आपका एक्सपेंशन होता है यूनिट का, यानी कि आपका टर्नओवर बढ़ता है, आपका प्रोडक्शन बढ़ता है, आपका सेल्स बढ़ता है, तो आप इसको फर्दर और वेयर हाउस या गोडाउन वगैरह बना लें, क्योंकि ये आपको एरिया कम पड़ने वाला है जिस हिसाब से यहाँ पर प्रोडक्शन होता है। दोस्तों अगर बात करें मशीन का प्रोडक्शन रेट की, तो आपको 1000 से 1500 बॉटल पर आवर के हिसाब से ये बनाती है मशीन। अगर बात कर लें इसमें मैन पावर की, तो आपको मैन पावर 5 से 6 लगानी है जिससे आप स्टार्ट कर सकते हैं यह व्यवसाय। और अगर लाइसेंस की बात करें तो आपको लेना है ट्रेड लाइसेंस यानी कि जीएसटी लाइसेंस, और आपको पॉल्यूशन कंट्रोल विभाग से एनओसीज वगैरह लेना होगा। उसके साथ साथ में अगर बात करें इनिशियल इन्वेस्टमेंट की, तो अगर आप सेमी ऑटोमेटिक प्लांट लगाते हैं तो लगभग आपकी 10 लाख रुपए कॉस्ट आती है, और अगर आप ऑटोमेटिक प्लांट लगाते हैं तो लगभग आपकी 25 लाख रुपए कॉस्ट आती है। ये आपका प्रीफॉर्म यूनिट इसमें नहीं ऐड किया है, जो प्रीफॉर्म मैन्युफैक्चरिंग का था वो एक अलग प्रोसेस होता है इंजेक्शन मोल्डिंग। तो उसके लिए मैं अगर आप बोलेंगे तो एक सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा जिसमें आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे प्रीफॉर्म बनाए जाते हैं। यहाँ पर मैं खाली आपको पेट बॉटल के बारे में बता रहा हूँ, जिसमें कि आप डाई बदल बदल करके बहुत सी तरीके की पेट बॉटल्स बना सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से अब हम बात कर लेते हैं कन्वर्जन रेट की। अगर कन्वर्जन रेट की बात करें तो इसमें आपको प्रॉफिट जो होने वाला है वो करीब 5 से 7% होने वाला है। ये प्रॉफिट वेरी करेगा आपके मार्केट के अकॉर्डिंग। तो मार्केट का स्टडी बहुत जरूरी है। मैं अपने हर एक वीडियो में बोलता हूं कि आपको अपने हिसाब से अपनी मार्केट का एनालिसिस करना है, सर्वे करना है कि आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं वो सेल होगा या नहीं होगा, वहां पर इस प्रोडक्ट की डिमांड है या नहीं है, अगर है तो कितनी होगी, और आपके कंपटीटर्स क्या क्या हैं, आपको वहां पर एनओसीज वगैरह नगर निगम वगैरह से मिल जाएंगी कि नहीं मिल जाएंगी, आपका पावर इंस्टॉलेशन हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, आपको मैन पावर इजिली अवेलेबल होगी या नहीं होगी। ये सब पहलू आपको देखने होते हैं मार्केट सर्वे में कि आपको रॉ मटेरियल वहां पर इजीली पहुंच जा रहा है कि नहीं पहुंच जा रहा है, क्योंकि रूरल एरियाज में ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी थोड़ा पुअर है अभी भी इंडिया में। तो इस लिहाज से ये आपको अपने हिसाब से सुनिश्चित करना है, उसके बाद अपना कुछ भी व्यवसाय शुरू करना है। मैं इसलिए आपको हर एक वीडियो में ये बात बोलता हूं कि आप कहीं नुकसान ना उठा जाएं और अनजाने से ही मुझे ना कोसें कि मैंने ये आपको आइडिया दिया था। मैं अपना काम यहाँ पर करता हूँ अपनी मार्केट के हिसाब से, जहाँ पर भी मैं हूँ उस मार्केट का सर्वे है ये। ये हो सकता है आपके लिए सुटेबल ना हो। अगर आपको कोई भी और दिक्कत है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। हमारे मेल आईडी गिवन है डिस्क्रिप्शन में, उस पर हमें लिख भेजें। अगर मशीन से कुछ रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो मशीन मैन्युफैक्चरर का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ और जानकारी चाहिए किसी और बिजनेस के बारे में या किसी के बारे में केस स्टडी चाहिए तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी रिक्वायरमेंट फुलफिल करूं। तो दोस्तों आज के लिए मैं चाहता हूं आपसे इजाजत और मैं मिलूंगा आपसे बहुत ही जल्द एक नए वीडियो के साथ में, जिसमें मैं आपको या तो केस स्टडी के बारे में बताऊंगा या सेल्स टेक्निक के बारे में बताऊंगा या New Business Idea के बारे में बताऊंगा और ऐसा यूनिक Business Idea आपके लिए लेकर के आऊंगा जिससे आप जरूर लाभान्वित हों। तो आज के लिए धन्यवाद। जय हिंद।